तो Google Sheet में हम बात कर रहे हैं Charts. पहले Charts, ग्राफ्स, कुछ भी कह सकते हैं इसको। तो Charts का इस्तेमाल क्यों होता है? चार्ट का इस्तेमाल होता है data विजुअलाइजेशन के लिए। data को ईजिली कंपेयर करने के लिए हम चार्ट का इस्तेमाल करते हैं। अब क्वेश्चन यहाँ पे आता है आ, कि आखिर क्यों, जरूरत क्या है। देखिए आपके सामने data दिख रहा है, तो आप इसको देख के इजीली बता सकते हैं कि सबसे ज़्यादा अट्ठानवे फरवरी में सेल हुआ है और सबसे कम मार्च में अट्ठावन सेल हुआ है। क्यों? क्योंकि data बहुत कम है।
दिख रहा है।
देखा दिख रहा है लेकिन बहुत कम है। लेकिन data इस तरह से लाखों करोड़ों में होगा तो क्या लग रहा है, आप बता पाइएगा कि कौन सा बड़ा है कौन सा छोटा है? है तो कितना बड़ा है?
हाँ हाँ, सही बात है। हाँ।
पॉसिबल है?
नहीं।
नहीं है ना।
नहीं।
तो जब हमारा data मिलियंस में और बहुत लंबे में होता है तब हम कंपेयर, हम आंखों से कंपेयर नहीं कर पाते, या कुछ लोग कंपेयर कर सकते हैं लेकिन मोस्टली लोग कंपेयर नहीं करेंगे। लेकिन जब इसी चीज़ को हम एक ग्राफिक्स की मदद से, जैसे कि मैंने यहाँ पे आपके सामने दिखाया, ग्राफिक की मदद से बताया, तो आप इजीली समझ गए कि भाई सबसे ज़्यादा सेल किसमें हुआ है, जून में हुआ है।
हम्म, जून में, जून में,
और सबसे कम कहाँ हुआ है, तो जनवरी फरवरी मार्च, जनवरी में हुआ है, फरवरी में, में हुआ है, मार्च थोड़ा सा सिमिलर है क्योंकि data का संख्या काफ़ी ज़्यादा है, इस कारण से पता नहीं चल रहा है, तो संख्या को हम थोड़ा छोटा कर देते हैं, ठीक है।
जनवरी में। हम्म,
तो हम इजीली कंपेयर कर सकते हैं। और ये चार्ट आज से नहीं चल रहा है सर, ये चार्ट जो है काफ़ी लंबे टाइम से चल रहा है। पहले के जो राजा महाराजा थे ना, उनको आंकड़े समझ में नहीं आते थे, तो इस तरह के ग्राफ्स में समझाया जाता था।
हाँ। अच्छा।
अब अभी जो मैंने आंकड़े दिखाए, वो आंकड़े अगर किसी राजा को दिखाया जाता है, रूरल को दिखाया जाता है कि इतना इतना सेल हुआ है, तो समझ पाता सर?
नहीं।
तो उनको Charts के रूप में दिखाया जाता तो बहुत पहले से यूज होता है। तो हम बात करते हैं टाइप ऑफ Charts के बारे में। जो Charts के जो टाइप है उनके बारे में हम बात करते हैं। तो चार्ट के जो टाइप है वो आपको यहाँ पे सेटअप में दिख जाता है, दिख रहा है सर?
ओके, दिख रहा है सर।
तो सबसे पहले तो सजेस्ट है आपको, यहाँ पे चार्ट को सजेस्ट किया गया है कि इसमें हम इतने तरह के चार्ट बना सकते हैं,
ठीक है।
ठीक है। उसके बाद यहाँ नीचे आप देख सकते हैं कि हमारे टाइप ऑफ the chart, तो अभी जो चार्ट बाय डिफॉल्ट आता है वो आता है कॉलम चार्ट, ठीक है, कॉलम चार्ट, इसको कॉलम चार्ट कहते हैं, कॉलम चार्ट।
कौन सा चार्ट? ठीक है।
उसके बाद लाइन चार्ट है, ये आपका लाइन चार्ट है, line chart smooth line chart है, और ये combo chart line and and bar दोनों कॉम्बो है। ये आपका एरिया चार्ट जो कि सिमिलर टू लाइन चार्ट ही होता है, लेकिन वो एरिया कवर होता है। और एरिया चार्ट के ही अलग अलग स्टैक एरिया हंड्रेड परसेंट है, area with stepped area chart है, स्टैक एरिया चार्ट, तो एरिया चार्ट का ही ये पार्ट होता है, अलग अलग प्रकार है।
है।
मैं सब बताऊंगा, बस आपको इंट्रोड्यूस कर रहा हूँ अभी, ठीक है।
ठीक है सर, ठीक है।
अभी एक कॉलम चार्ट है जो कि लगा हुआ है, कॉलम के बगल पे आपका स्टैक कॉलम चार्ट होता है, ये आपका हंड्रेड परसेंट कॉलम चार्ट होता है। ऐसी बार चार्ट, बस एंगल चेंज हो जाता है, बार और कॉलम एक ही जैसा होता है बट एंगल चेंज हो जाता है। बार के भी तीन अलग अलग टाइप होते हैं, तो कॉलम के तीन अलग टाइप है, ये आपका एरिया लाइन के तीन अलग अलग टाइप है, एरिया चार्ट के छह टाइप्स है।
ठीक है। हम्म।
उस तरह से आपके पास पाई चार्ट है, पाई चार्ट के भी तीन अलग टाइप्स है, पाई हो गया, डोनट हो गया और ये आपका थ्री डी पाई हो गया। उसके बाद स्कैटर चार्ट होता है, डॉट लाइन में दिखाने वाला, बबल्स है, बबल्स के रूप में दिखाता है।
है।
मैप चार्ट है, अगर आपको ग्राफिकली कुछ शो करना चाहते हो, जैसे कि हुआ ना कि भाई जैसे आप याद होगा कि आप अपने, हम लोग बचपन में जब न्यूज आता था डी डी नेशनल पे,
हाँ।
क्योंकि हम लोग तो डिश टीवी तो हम लोग इधर आके देखे, दिल्ली जब गए हैं तब डिश टीवी हम लोगों को मिला है,
अच्छा अच्छा।
मतलब दो हज़ार तीन तक तो हम डी डी नेशनल ही देखते थे।
अच्छा, नेशनल ही देखते थे।
चार में जब दिल्ली आया, तीन एंड में चार में जब दिल्ली आया तो पता चला कि डिश टीवी भी होता है, अब कलर टीवी भी होता है।
हाँ हाँ।
तो वहां पे क्या होता था कि हमें बताया जाता था कि कौन कौन शहर में वेदर रिपोर्ट याद होगा, जिसपे भारत का नक्शा होता था, उस पर टेम्परेचर बने होते थे कि इस, इस सिटी में इतना टेम्परेचर, इस सिटी में इतना टेम्परेचर।
कहाँ बारिश हो रही है। हाँ।
तो मैप चार्ट इस तरह से अगर ज्योग्राफिकल data है और आपको दिखाना चाहते हैं ज्योग्राफिकल वे में, तो ये आपका जियो चार्ट, इसको मैप चार्ट कहते हैं, ठीक है। और जियो चार्ट विथ मार्कर, ये सिर्फ हाईलाइट करता है, ये मार्क भी करता है।
ठीक है। ओके।
उसके अलावा कुछ अदर चार्ट्स हैं, जैसे कि ये आपको वाटरफॉल चार्ट कहा जाता है, ये आपका हिस्टोग्राम चार्ट है, ये आपका रेडार चार्ट है, ये आपका गज चार्ट है, ये आपका जो है स्कैटर चार्ट है, ये आपका जो है इसको हम एरर चार्ट कहते हैं, कुछ लोग इसको स्टॉक चार्ट कहते हैं, ठीक है। ये ये आपका जो है ऑर्गेनाइजेशन चार्ट्स है, ये आपका ट्री मैप चार्ट है, ये आपका टाइमलाइन चार्ट होता है, ये आपका टेबल चार्ट होता है। तो ये सब चार्ट्स आपके साथ है। लेकिन ध्यान रखिए, चार्ट का जब भी हम यूज करते हैं तो सिर्फ कंपेयरिंग के लिए होता है। अब एक बड़े data को ले लीजिए, कहिए कि मुझे इसमें चार्ट बनाना है, तो ये पॉसिबल नहीं है।
अच्छा।
देखिए, जैसे मान लीजिए आप बोलेंगे सर मुझे इस पे चार्ट बनाना, तो पॉसिबल है इस पे चार्ट बनाना?
कैसे?
इतना data कैसे देख पाइएगा, कैसे दिखा पाइएगा लाइनिंग में? देख रहे हैं कितना data है,
हाँ, ये तो बहुत ज्यादा हो जाएगा फिर।
चार्ट पे दिखेगा।
फिर इसको कैसे, नहीं फिर इसको कैसे एग्जीक्यूट नहीं होगा ये?
तो data देखिए चार्ट दिखाई जाती है समरी पे, समरी पे। तो इसको आपको पिवट के थ्रू, फॉर्मूले के थ्रू समराइज करना होगा और समराइज करके इस तरह के data में लाना, समझे?
अच्छा, तो पहले उसको पीवट विवट बना लो, वो जब शॉर्ट हो जाएगा।
जैसे ये देखिए ना, ये देखिए ना यहाँ पे कि यहाँ पे रिपीटेड है ना आपका, ऐसे बीपी पब्लिक स्कूल दिख रहा है आपको, दिख रहा है,
हाँ। हाँ।
ये आपका रॉकी माउंटेन स्कूल है। तो इसमें कई सारे कई सारे इसमें स्कूल डिस्ट्रिक्ट जो है रिपीटेड है।
हाँ।
तो आप क्या करेंगे, आप इस सारे स्कूल का लिस्ट निकालेंगे तो आपके पास दस बारह पंद्रह लिस्ट मिलेगा।
हाँ।
अब उस लिस्ट के आगे उसका टोटल निकाल लेंगे कि हाँ इसका इतना, इसका इतना, इसका इतना, फिर उसके टोटल पे कंपेयरिंग करेंगे ना।
हम्म।
तो कहने का मतलब है कि हम रॉ data पे चार्ट का इस्तेमाल नहीं करते हैं, रॉ data से बनी हुई समरी पे करते हैं,
ठीक है। ठीक है।
समझ गए?
हाँ।
क्योंकि चार्ट की विजुअलाइजेशन लिमिट होती है। जैसे मान लीजिए ना अभी आपके पास छह महीने का है ना, अगर ये दिन का होता तीन सौ पैंसठ दिन होता तो यहाँ पे तीन सौ पैंसठ कॉलम होते।
हम्म। हम्म। हम्म,
अब इतने एरिया में तीन सौ पैंसठ कॉलम सेम साइज में तो नहीं आते, उसका साइज छोटा होता, और साइज एकदम छोटा होता, सुई की तरह होता तो फिर समझ में कुछ नहीं आता,
नहीं। हाँ। हाँ, फिर चार्ट का मतलब ही नहीं पता चलता।
तो चार्ट में कोई मतलब ही नहीं बनता। ठीक है, तो आपने हमने क्या किया, डबल क्लिक किया तो चार्ट के क्या देखे, टाइप्स देखे, राइट।
हम्म। हम्म,
अब चार्ट के बगल में आपके सामने दिखता है कस्टमाइज।
हाँ।
कस्टमाइज का मतलब है इस चार्ट से रिलेटेड फॉर्मेटिंग, जैसे कि चार्ट की स्टाइल, यहाँ से इसकी बैकग्राउंड, फोरग्राउंड, बाकी कलर वलर थ्री डी मोड में डाल सकते हैं, मैक्सिमाइज कर सकते हैं, कंपेयर मोड कर सकते हैं, हैं इसकी कलर वलर चेंज कर सकते हैं कि इसका कलर जो है रेड कलर हो, बॉर्डर, ये तो बॉर्डर था इससे बॉर्डर चेंज हो गया। इसकी बैकग्राउंड कलर मैं चाहता हूँ कि ग्रे हो जाए, ठीक है ना, इसका फॉन्ट चेंज हो जाए, तो ये फॉर्मेटिंग आप कर सकते हैं।
ठीक है। ठीक है। ठीक है।
तो चार्ट स्टाइल में चार्ट का स्टाइल होता है जिसमें आप बैकग्राउंड, फॉन्ट, चार्ट का बॉर्डर, बाकी चीजें चेंज करते हैं। उसके बाद आता है चार्ट एंड टाइटल। अब ऊपर देखिए क्या लिखा हुआ है, sales B S month chart title. तो चार्ट टाइटल में उसका क्या होना चाहिए, यहाँ पे ले लिया उसने सेल्स बी एस मंथ, तो ये अपने हिसाब चेंज कर सकते हैं कि मंथ वाइज सेल्स, ठीक है।
अच्छा, वहाँ पे आपने उसका नाम कर दिया, ठीक है।
हाँ, यहाँ पे मंथ वाइज सेल्स हो गया। अब इसकी किस तरह की फॉर्मेट होनी चाहिए, इसकी फॉन्ट साइज क्या होना चाहिए, क्या है बोल्ड होना चाहिए, क्या इसको लेफ्ट से या सेंटर में होना चाहिए या लेफ्ट में होना चाहिए, इसकी कलर क्या लग रहा है, रेड कर दें या कोई और कलर कर दें, ये चीजें डिसाइड कर सकते हैं, ठीक है। अब इसके चार्ट के सब टाइटल आपको अगर लगाना है तो सब टाइटल लगा सकते हैं, जैसे कि मैंने दे दिया यहाँ पे ईयर टू थाउजेंड ट्वेंटी टू, यहाँ आ गया नीचे,
ठीक है। ठीक है, उसके नीचे आ जाएगा, ठीक है।
हाँ तो इसको कर दीजिए, नीचे आ जाएगा। इसकी कलर चेंज करना है, इसकी फॉर्मेटिंग।
हाँ।
तो यहाँ पे एलिमेंट है कि आप क्या करना चाहते हो, हॉरिजॉन्टल एक्सिस जो ये एक्सिस है, वर्टिकल एक्सिस या एक्सिस है, उसको चेंज करना चाहते हो, तो सबकी अलग अलग यहाँ पे फॉर्मेट है, ठीक है।
हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल का क्या था सर एक बार?
क्या
हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल था ना एक?
एक्सिस है, एक्सिस नहीं देखते यहाँ पे, इसको एक्सिस कहते हैं।
अच्छा, अभी इस पे एक्सेस है मतलब।
हाँ क्लिक कीजिए तो इसका अलग अलग आ जाएगा कि आपको क्या फॉन्ट रखना है, क्या लिखना है, कुछ और लिखना है मंथ की जगह पे या कुछ और लिखना है। तो टाइटल है, जो टाइटल दिख रहा है ना, टाइटल,
अच्छा अच्छा, ये ये दोनों चेंज हो जाएगा, हॉरिजॉन्टल से नीचे और वर्टिकल से इधर।
हाँ यहाँ पे यहाँ पे हम टाइटल की जगह पे यूनिट कर देते हैं, मैं सेल की जगह पे यूनिट हो जाएगा,
अच्छा, समझ गया समझ गया, ठीक।
ठीक है। अब इसमें आता है सीरीज।
ठीक।
सीरीज जो ये सीरीज बनाया ना उसका कलर, जैसे इसका फिल कलर मैं चाहता हूँ कि रेड हो जाए, और इसमें क्या फिल ऑक्यूपेंसी हंड्रेड परसेंट, मैंने बोला सत्तर परसेंट, थोड़ा सा डिम हो जाएगा,
ठीक है।
ठीक है ना। उसी तरह से लाइन कलर, लाइन है उसकी कलर क्या होनी चाहिए, तो मैंने बोला ब्लू होगा, इसके साइड में ब्लू की लाइनिंग आ गई।
हाँ, हो गया।
लाइन कैसा होना चाहिए, डॉट डॉट होना चाहिए या डैश डैश होना चाहिए, या नहीं होना चाहिए तो नन कर दीजिए, ठीक है ना।
हाँ।
एक्सिस यहाँ पे लेफ्ट एक्सिस है, मैं इसको या राइट कर दूं तो राइट में आ जाएगा, लेफ्ट कर दो तो लेफ्ट में आएगा, ठीक है।
अच्छा अच्छा, ठीक।
इसमें एरर बार लगाना है तो इस तरह का एरर बार लग जाएगा।
ठीक।
data लेवल्स देने हैं तो data लेवल data आ जाएगी। Time line trend Line देना है तो इसका ट्रेंड दिखा देगा कि किस तरह से ट्रेंड चल रहा है।
okay.
इस सब की अलग अलग फॉर्मेटिंग है। लेजेंड की बात करें तो इसमें लेजेंड का था ये ऑटोमेटिकली है, या आप अपने लेफ्ट राइट अप बॉटम वगैरह चेंज कर सकते हैं, फिलहाल ऑटो रहता है लेजेंड।
ठीक।
हॉरिजॉन्टल एक्सिस है, जो हॉरिजॉन्टल एक्सिस है उसकी क्या फॉर्मेटिंग है, क्या होनी चाहिए वो आता है।
ठीक है।
रिवर्स ऑर्डर तो नहीं होना चाहिए, देखिए जैन टू जून, क्या जून टू जैन तो नहीं होना चाहिए, इसी तरह से आपका वर्टिकल एक्सिस है, और वर्टिकल एक्सिस में भी सेम है कि यहाँ पे लाइन शो करना है नहीं करना है, मिनिमम क्या होना चाहिए, मैक्सिमम क्या होना चाहिए, डिसाइड जीरो है और हंड्रेड है ना आपका ये, और पच्चीस पच्चीस का गैप है, तो यहाँ पे सीरीज फैक्टर क्या होना चाहिए, हंड्रेड होना चाहिए, क्या डिफॉल्ट होना चाहिए या थाउजेंड होना चाहिए, वो दे सकते हैं।
अच्छा। हाँ। हाँ।
फॉन्ट क्या होना चाहिए, किस तरह का फॉर्मेटिंग होनी चाहिए, वो यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हैं, जैसे कि या जो भी करना चाहे कर सकते हैं।
ठीक है।
ठीक है, तो अभी आप क्या करें, अभी मैं इसके आगे आपको नहीं बता रहा हूँ क्योंकि इसके आगे थोड़ी सी आपको करना पड़ेगा एक्सप्लोर।
ठीक है।
तो आप इस तरह के छोटे छोटे data बनाइए, उसमें डिफरेंट डिफरेंट के चार्ट्स अप्लाई कीजिए, उस कस्टमाइज में जाके उसकी फॉर्मेटिंग को छेड़छाड़ कीजिए, तो थोड़ा सा कॉन्फिडेंस आपको आएगा।
हाँ। ठीक है। ठीक। करिए तब समझ में आएगा।
फिर कल से हम वन बाय वन सारे चार्ट्स को कवर करेंगे, तब आपको समझ में आएगा।
हाँ। हम्म।